नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं एक बार फिर से FILMI_Safar में। दोस्तों, mithun chakraborty mithun chakraborty का Bollywood में एक ऐसा एंट्री जिसने हर एक एक्टर को हिलाया। Bollywood उनके खिलाफ भी हो गई थी। Bollywood की कई ऐसी सारी गैंग्स थी जो mithun chakraborty के खिलाफ थी, फिर चाहे वो दशक 80 का रहा हो या फिर 90 का। और आज के समय में भी जब उनके बच्चे फिल्मों में कदम रखते हैं तब भी कहीं ना कहीं उनकी फिल्मों को उतनी प्रशंसा, उतना उतना उत्साहक नहीं मिलता है जितना बाकी एक्टरों को या फिर फिल्मों को मिल जाया करता है। अभी हाल ही में बैड बॉय आई थी, उस फिल्म को भी इतना प्यार मिला फैंस द्वारा, लेकिन Bollywood में उस तरीके से प्यार नहीं मिला और थिएटर्स नहीं मिले जो mithun chakraborty के फैंस चाहते थे। फिलहाल इस मुद्दे में बात करना यहाँ पर ठीक नहीं है, लेकिन हम बात करेंगे उस मुद्दे की जब mithun chakraborty को भी एक Flop Actor की कैटेगरी में डालने की Bollywood Gang या फिर Bollywood की जो अनगिनत अलग चाहने वाले फैंस थे वो mithun chakraborty को Bollywood का Flop Actor बताने लगे थे। आप सभी को याद होगा mithun chakraborty एक मात्र ऐसे अभिनेता हैं जिन्हें अपनी पहली फिल्म के लिए पहली बार नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया। पहली फिल्म 100 करोड़ की फिल्म बनी और लगातार ब्लॉकबस्टर फिल्में 80 के दौर में देते हुए चले गए। 1992 तक इनका दौर काफ़ी लाजवाब रहा। हालांकि 93 के बाद इनकी फिल्में थोड़ी कम बजट की और ख़तरनाक एक्शन वाली फिल्में होने लगी कम बजट में, लेकिन फिल्में तब भी कमाल किया करती थी। आप चाहे फूल और अंगार ले लो, जल्लाद ले लो, ये वो फिल्में हैं जिन्होंने mithun chakraborty को कई बार एक अलग नई ऊंचाइयां देती हुई चली गई थी। लेकिन फिर भी उसके बावजूद mithun chakraborty को उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर उन्नीस सौ पंचानवे तक कुछ 15 या 16 फिल्में फ्लॉप हुई थी, जो कि फ्लॉप नहीं बल्कि हिट फिल्में थी। लेकिन Bollywood की कुछ गैंग और Bollywood के कुछ ऐसे लोग जो mithun chakraborty को नहीं चाहते थे कि आगे बढ़े, वो तड़ी पार जैसी फिल्मों को फ्लॉप घोषित कर रहे थे, फूल और अंगार जैसी फिल्मों को फ्लॉप घोषित कर रहे थे। इस बारे में आप खुद सोच सकते हो, क्या तड़ीपार फिल्म फ्लॉप थी महेश भट्ट की <laughs> या फिर कोई और अन्य जो फिल्म mithun chakraborty की आई थी 1993 या फिर 1994 में, चाहे वो चीता हो, रावण राज हो, ऐसी कई फिल्में आई थी। उन सभी फिल्मों को उस समय की कैटेगरी में फ्लॉप कैटेगरी में डाला गया था। लेकिन आज भी अगर आप देखोगे ना कैटेगरी जाकर सर्च करके, तो ये फिल्में hit, super hit, semi hit दिखाती हैं, फ्लॉप नहीं दिखाती हैं। ऐसा नहीं बल्कि 95 के बाद भी 2000 तक mithun chakraborty को कई बार फ्लॉप करने की कोशिश की गई, लेकिन mithun chakraborty का दबदबा पहले भी था 90 में भी, और आज भी उनका दबदबा बरकरार है। आज के समय में वो कैरेक्टर्स रोल करते हुए हम सभी को फिल्मों में दिखते हैं, जो कि उनकी एक्टिंग को फैंस पसंद करते हैं। हालांकि एक बड़ी आने वाली फिल्म है बाप, जिसमें वो मुख्य भूमिका में दिखेंगे, जिसमें इनके साथ संजय दत्त, जैकी श्रॉफ और सनी देओल भी नजर आएंगे। फिलहाल mithun chakraborty को गिराने की कोशिश तो बहुत से लोगों ने की, लेकिन इंडस्ट्री में mithun chakraborty का जलवा जैसे पहले था वैसे आज भी है। प्रतिक्रिया आपकी देखेंगे mithun chakraborty को लेकर comment सेक्शन में। मिलते नए वीडियो में।